अब हम पढ़ेंगे पेज नंबर 7, ग्रामर। यहाँ पर ट्रिकी वर्ड्स हैं। सम वर्ड्स आस्क क्वेश्चंस, जैसा कि what, why, who. कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो क्वेश्चंस करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसा कि what did you buy, why did you fall, who did you like best. ये वो वर्ड्स हैं जो हम क्वेश्चन करने के लिए यूज़ करते हैं। ऊपर दी गई स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हम पार्ट ए को सॉल्व करेंगे, राइट, what, Y और who. नंबर 1 है dash is in your bag, what, यहाँ पे आएगा व्हाट कि number 2 dash are you crying, यहाँ पे क्या आएगा why are you crying. Number 3 dash won the game, यहाँ पे आएगा who won the game. इसी तरह आपने बाकी सेंटेंसेस को भी रीड करके इनमें सूटेबल वर्ड्स को लगाना है और इसको सॉल्व करना है। पार्ट बी, वर्क और प्ले। वर्क का मतलब होता है काम करना, प्ले मतलब खेलना। नीचे आपको टेबल नज़र आ रहा है, यहाँ में, यहाँ पे कुछ वर्ड दिए गए हैं जो आपने बताने हैं कौन सा वर्ड आपको वर्क के लिए यूज़ करना पड़ता है और कौन सा प्ले के लिए। फॉर एग्जांपल फर्स्ट पे देखें पेंसिल। अब आप बताइए पेंसिल से हम क्या करते हैं, वर्क या प्ले? पेंसिल से हम यस वर्क करते हैं। नंबर 2 पे देखिए फुटबॉल। अब फुटबॉल किस लिए यूज़ होता है, वर्क या प्ले के लिए? यस, प्ले के लिए। अब नंबर 3 पे है जिक्सा। जिक्सा भी एक गेम है, वो भी प्ले के लिए यूज़ होगा उसका वर्ड, ठीक है। इसी तरह आपने बाकी तमाम वर्ड्स को पढ़ते हुए उनमें करेक्ट वर्ड को लिखना है। Part C, listen and spell. आपने पीछे दी गई रीडिंग को रीड करना है और उनमें जो न्यू वर्ड हैं वो यहाँ पे आप लिखेंगे, ठीक है, और उनको अच्छे से याद भी करेंगे, ठीक है। शुक्रिया।